नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपके पास भी Oppo कंपनी का A78 मॉडल का फ़ोन है या कोई भी Oppo कंपनी का फ़ोन हो तो ये वीडियो देखिए ओके। और इसमें आपका Google account FRP bypass करना है, यानी कि जब आप इसे Hard Reset किए थे उसके बाद आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस खुलता है और जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं तो आपसे Purana वाला Gmail account पूछता है, ओके। तो यहाँ पे चलिए मैं वाईफाई कनेक्ट कर लेता हूँ, ओके। तो यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट करके आगे बढ़ता हूँ और फिर आपको बताता हूँ कि मेरे को कैसे Gmail account यहाँ पे पूछ रहा है, तो आप इसे कैसे FRP bypass करेंगे। तो यहाँ पे मेरा ये वाईफाई कनेक्ट हो गया। उसके बाद नेक्स्ट पे मैं आगे क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा समय लेगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए डोंट कॉपी में क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं एक लॉक लगा हुआ दिखने को मिलेगा। जब तक ये लॉक लगा है तब तक आप इसे FRP bypass नहीं कर सकते। आपसे लॉक स्क्रीन का पासवर्ड पूछेगा ही जो आप लगाए हुए थे अपने मोबाइल में, ओके। अगर आपका पैटर्न लॉक है तो पैटर्न पूछेगा, अगर वो नहीं पता है तो यहाँ पे आप Gmail account से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं Gmail account भी नहीं पता हमको, तो मैं क्या करूँगा, सिंपल सी बात है, आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद पूरा स्टेप फॉलो करिएगा, सेटअप बाई सेटअप, 100% मैं आपको गारंटी देता हूँ आप FRP bypass कर लेंगे। तो चलिए इंडिया सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पे कंट्री, उसके बाद आगे आगे बढ़ के नेक्स्ट बढ़िए।
वाईफाई जो कनेक्ट किए हैं उसके बगल में गोल आकार का आइकन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको शेयर वाला आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे ऑप्शन दिखाई देगा क्विक शेयर का, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ऊपर दिखाई देगा थ्री डॉट का, इस पर आपको क्लिक करके और सेटिंग जो दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे क्विक शेयर खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा learn more about quick share, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक आर्टिकल खुल जाएगा। ओके, तो आपको क्या करना है, ऊपर राइट साइड में देखेंगे थ्री डॉट, उस पर क्लिक करके और शेयर आर्टिकल दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है गूगल क्रोम। ओके, यहाँ पे गूगल क्रोम सेलेक्ट करेंगे तो आपके फ़ोन का जो भी गूगल क्रोम होगा वो खुल जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे यूज विदाउट एन अकाउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे गूगल क्रोम पे आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है, सर्च मारना होगा एक चीज़ जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे नो थैंक्स करना है। उसके बाद यहाँ देखिए आर्टिकल खुल जाएगा, आर्टिकल नहीं ध्यान देना है, ऊपर ऑप्शन दिखाई दे रहा है सर्चिंग का, आपको सिंपल सी बात है ऊपर क्लिक करके और यहाँ पे सर्च मारना है वी एन रोम। जैसे वी एन रोम सर्च मारेंगे उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है, ऊपर वाला पहला जो वेबसाइट मिलेगा वी एन रोम का FRP bypass वाला 2024, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पे दोस्तों एक सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको क्या करना है, सेटिंग के बगल वाला ओपन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन का सेटिंग खुल जाएगा। उसके बाद क्या करना है, सिंपल सी बात है, आपको होम स्क्रीन एंड लॉक स्क्रीन पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे होम स्क्रीन लेआउट पे क्लिक करना है, दिखाई दे रहा है ना, इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन का होम स्क्रीन खुल जाएगा। अभी भी आपका लॉक टूटा नहीं है। आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है, आपको सिंपल सी बात है, यहाँ पे ऑप्शन दिखा देगा एक क्लोन फ़ोन का। ओके, आपको इसको ओपन कर देना है। ओके, एप्लीकेशन को लिखना है this is the new device, इस पर टैप करना है। उसके बाद अलाउ अलाउ कर देना है। उसके बाद आपको एक फ़ोन की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे Oppo Realme one plus click कर दीजिए। उसके बाद आपके सामने क्यू आर कोड आ जाएगा। उसके बाद दूसरा फ़ोन लेना है और इसमें आपको क्लोन फ़ोन नाम के एक एप्लीकेशन आता है, प्ले स्टोर पे जाएंगे, कोई भी आपके पास फ़ोन होगा, Oppo clone
clone phone. तो दोस्तों जैसे यहाँ पे सर्च मार लेंगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको दिखाई देगा Oppo क्लोन फ़ोन, ये एप्लीकेशन लाल कलर का, या आप ये वाला भी आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं, जैसे कि वन प्लस का, ये देखिए क्लोन फ़ोन वन प्लस ये दिखाई दे रहा है, इसको भी आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो। उसके बाद यहाँ this is a old device पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कैमरा खुल जाएगा। फिर जो फ़ोन है लॉक लगा उसका क्यू आर कोड यहाँ पे स्कैन करेंगे, फिर ये दोनों आपस में पेयर्ड होगा, जैसे ही कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से थोड़ा सा आपको वेट करना है क्योंकि प्रिपेयरिंग डाटा ले रहा है, क्योंकि इस फ़ोन के जो भी डाटा है वो सब यहाँ कैलकुलेट करेगा। फिर आपको क्या करना है, सिंपल से ऊपर ऑल सेलेक्ट करके और फिर आपको अनटिक कर देंगे। उसके बाद जितने भी इसमें सेलेक्ट लगा है वो सब हट जाएगा। उसके बाद इस फ़ोन का कोई भी ऐप वाला सेक्शन में जाना है और कोई भी एक ऐप इस फ़ोन में भेजना है जो कि इस फ़ोन में ना हो ऑलरेडी, यानी कि बाहर से डाउनलोड किया हुआ हो प्ले स्टोर से, मतलब बाद में, तो कोई भी आप भेज सकते हैं। जैसे कि मैं ऑटो क्लिकर में भेज दे रहा हूँ, या आप फेसबुक भी भेज सकते हैं, या वाई टी स्टूडियो भी भेज सकते हैं। ओके, तो मैं वो एप्लीकेशन पे टिक करके उसके बाद स्टार्ट माइग्रेशन पे क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड पूछेगा, पासवर्ड जैसे ही मैं खोलूँगा यहाँ पे लॉक लगा हुआ लगा है। उसके बाद ये इसमें से ऐप इसमें ट्रांसफ़र हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे डन कर देना। उसके बाद आपका पुराना वाला फ़ोन का काम ख़त्म। उसके बाद जिस फ़ोन में लॉक लगा है इसमें माइग्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको डन करना है। ओके, तो चलिए मैं यहाँ पे डन करता हूँ, डन कर देंगे। उसके बाद ऊपर स्किप का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करूँगा। उसके बाद फिर से मैं आपको डन पे क्लिक करूँगा, फिर वहाँ ऊपर स्किप के क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक कर दूँगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका फ़ोन हंड्रेड परसेंट अनलॉक हो गया, यानी कि FRP Bypass हो गया। ये देखिए Oppo वाला। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। ओके।